सरकारी बैड बैंक बहुत सारे लोगों को NPS समझ में नहीं आता है बैड बैंक समझ में नहीं आता है ये आर्थिक विशलेशन के शब्द हैं जो आर्थिक मामलों में उप्योग किये जाते हैं तो सबसे पहले बैड बैंक क्या है ये समझते हैं वहीं बैड बैंक से सबसाइब ख़oss לא फादा था प्याइब कonse बैंकों की बैंकों की बैंकर साफ सुतह था हुगा करण करने करना होगा सबस số तरह की समसाइब कर दे की जाएंगै अब NPO को समझते हैं भारती रिजर बैंक की नीमो को अनिसार जिस समपती से बैंक की कोई कमाई नहीं होती उसे NPO कहा जाता है अलकि इसके लिए 180 दिन की सीमा तैय की गए है यानि अगर किसी लोन की किस्तें 180 दिन से अधिक तक नहीं आती है तो लोन NPO की किस्टेंडी में चल सकता है क्योंकि करोना काल है पिछले साल 2020-2021 तक देश ने बहुत कुछ देखा है तिसलिए ऐसी सित्या निर्मित हो रही है बैंक के फसीवकर जिन NPO की समस्चे से ने पर्टिकलिय सरकार ने बैड बैंक का आइडिया दिया था वित मंतरी निर्मला सितरमने वित वर्ष 2021-22 क बजट को पेश करते हुए असेट्स रीकंस्ट्रक्शन कंपनी यानि बैड बैंक की घोशना की थी अनमान था कि अगले मेने से अब ये शुरू हो सकता है अब भारतिय बैंक संग यानि आई विया के सीओ सुनील महता ने भी कहा है कि अगले महना यानि जून से बैड बैंक की शुरुवात की जा सकती है बैड बैंक एक तरह की करेंड रीकंस्ट्रक्शन कंपनी होती है जिसका काम ही होता है कि बैंकोंके फसेवे करजों यानि न्फियो को टेक और करें बुरे कर्ज को बैड बैंक ले ले लेगा और फिर वसुली की कोशिश करेगा तो बताने का मतलब बैड बैंक की जो विवस्था होगी उससे कहीं ने कहीं आर्थिक इस्तितियां सुद्रेंगी बैंकों की इस्तितियां सुद्रेंगी लोन मिलेंगे जिससे लोगों की आर्थि इस्तिती अच्छी होगी अगर आपको हमारे वीडियो चल लगा स्पेश्बूक पेट पर लाइक करें और योट्यूप पर सब्सक्राइब करें असरदार भी खबर भी तरोकार भी ललूराम जौट कॉम सच कहेंगे ललूराम